गुड मॉर्निंग बच्चों, आज आपको तुमुल खंड काव्य से एकादश सर्ग और द्वादश सर्ग की कथा लिखाएँगे। तो सबसे पहले हम डालेंगे एकादश सर्ग और ब्रैकेट में लिखेंगे उन्मन राम। एकादश सर्ग में राम की व्याकुलता का चित्रण है। कुटिया में बैठे श्री राम विचार कर रहे हैं कि आज व्यर्थ ही मन में व्यथा क्यों जन्म ले रही है। उसी समय अंगद, हनुमान, सुग्रीव आदि मूर्छित लक्ष्मण को लेकर वहाँ आते हैं। लक्ष्मण को देखते ही राम पछाड़ खाकर गिर पड़ते हैं। इसके बाद डालेंगे द्वादश सर्ग, राम विलाप और सौमित्र का उपचार। तो द्वादश सर्ग में राम के विलाप और लक्ष्मण के उपचार का वर्णन है। लक्ष्मण की दशा को देखकर राम विलाप करने लगे। उन्होंने कहा, हे लक्ष्मण, मैं तुम्हारे बिना जीवित नहीं रह सकता। राम की दुखी दशा देखकर जामवंत जी ने बताया कि लंका में सुषेण नाम के कुशल वैद्य हैं, आप उन्हें सादर बुला लें। हनुमान क्षण भर में ही सुषेण वैद्य को लेकर आते हैं। सुषेण वैद्य कहते हैं कि संजीवनी बूटी के बिना लक्ष्मण की चिकित्सा नहीं हो सकती। हनुमान वायु के वेग से संजीवनी बूटी लाने के लिए चल पड़ते हैं और बूटी की पहचान न होने से हनुमान पूरे पर्वत को ही उठा लाते हैं। वैद्य के उपचार से लक्ष्मण पुनः सचेत होकर मुस्कराते हुए उठ जाते हैं। इन दोनों सर्गों को अपनी नोटबुक में नोट करें।